हाथरस में हुई जो घटना है उसके पीछे अहम और बड़ा खुलासा हुआ। घटना के 24 घंटे के भीतर खुफिया एजेंसियों की रिपोर्ट में कुछ चौंकाने वाले तथ्य सामने आए। जानकारी के मुताबिक भगदड़ मचने से हुई सवा सौ मौतों के पीछे सत्संग स्थल पर बनाई गई वह रंगोली है जिस पर चलकर आरोपी बाबा को निकलना था। दरअसल पांडाल से निकलने के बाद बाबा के भक्तों का हुजूम उस रंगोली को बाबा का आशीर्वाद मानकर दंडवत प्रणाम कर रंगोली के बुरादे को अपने साथ ले जाना चाहते थे। इस दौरान एक साथ हजारों हजार लोग रंगोली लेने के लिए दंडवत हुए, फिर संभलने का मौका ही नहीं मिला। मिली जानकारी के अनुसार सवा दो टन बुरादे से ये रंगोली तैयार की गई थी। इस प्रयोजन की जानकारी स्थानीय पुलिस को भी आयोजकों ने नहीं दी थी। फिलहाल इस पूरी जानकारी को उत्तर प्रदेश शासन के अधिकारियों ने साझा किया है। हाथरस में हुई घटना के पीछे बड़ी जानकारी सामने आई। स्थानीय पुलिस की खुफिया यूनिट को मिली जानकारी के मुताबिक बाबा की रंगोली के बुरादे को लेने के चक्कर में इतनी मौतें हो गई। जानकारी के मुताबिक हर सत्संग कार्यक्रम में नारायण साकार उर्फ भोले बाबा के रास्ते में तकरीबन 200 मीटर की रंगोली बनाई जाती है। जानकारों का कहना है यह रंगोली सत्संग के बाद नारायण साकार उर्फ भोले बाबा के जाने का रास्ता होती है। नारायण साकार के भक्तों में ऐसी मान्यता है कि जब वह इस रंगोली से चलकर निकल जाते हैं तो यह रंगोली बेहद पुण्य हो जाती है। नारायण साकार के कार्यक्रम में शामिल हाथरस से मिले देवता दीन कहते हैं कि इस रंगोली के बुरादे को लोग दंडवत प्रणाम करते हैं, उनका थोड़ा हिस्सा अपने घर ले जाते हैं। वो कहते हैं कि मान्यता है इस बुरादे से घर में बीमारियां भी दूर होती है और भूत प्रेत का डर नहीं सताता। इस घटना के बाद लोकल इंटेलिजेंस यूनिट की रिपोर्ट के मुताबिक जब नारायण साकार रंगोली से गुजरे तो हजारों की संख्या में लोग रंगोली को दंडवत करने के लिए पहुंच गए। देवता दिन बताते हैं वह भी इस कार्यक्रम में थे, लेकिन इतना पीछे थे कि रंगोली तक पहुंच ही नहीं सके। उनका कहना है कि मची भगदड़ को वह सिर्फ कार्यक्रम में आई भीड़ के जल्दी जल्दी निकलने जैसी स्थिति ही समझते रहे। हालांकि हाथरस में लोकल इंटेलिजेंस यूनिट की टीम के सदस्य ने बताया कि बाबा के निकलने के बाद उनकी रंगोली पर टूटे लोग बेकाबू हो गए। उसके बाद लोग एक दूसरे पर निकलते हुए चलते चले गए। स्थानीय पुलिस के इस खुफिया यूनिट की ओर से जुटाई गई जानकारी को जिम्मेदार अधिकारियों से साझा किया गया। कार्यक्रम में शामिल होने गए देवता दीन की बहू शांति भी उनके साथ ही गई थी। वो कहते हैं कि इससे पहले 2019 में जब हाथरस में इतनी ही भीड़ वहां मौजूद थी, हालांकि उस वक्त वहां किसी भी तरीके की कोई बड़ी घटना नहीं हुई, लेकिन उन्होंने बताया कि लाखों की भीड़ को संभालने के लिए जो बंदोबस्त होने चाहिए वो ना पहले पर्याप्त थे ना इस बार।
लोकल इंटेलिजेंस यूनिट यानी कि एलआईयू के मुताबिक नारायण साकार के कार्यक्रम में अनुमानतः एक लाख के करीब भीड़ पहुँची थी। जानकारी इस बात की भी मिली कि भीड़ को नियंत्रित करने के लिए बाबा के सेवादार सबसे उन प्रमुख स्थानों पर थे जहाँ पर से भीड़ अनियंत्रित होनी शुरू हो गई। घटनास्थल पर मौजूद लोगों ने अमर उजाला डॉट कॉम को बताया कि बाबा को पिछले दरवाजे से निकाल दिया गया, लेकिन उनकी रंगोली के चक्कर में सवा सौ लोगों की जानें चली गई। स्थानीय पुलिस के मुताबिक रंगोली के बुरादे से लोगों को बुरादा लेने की जानकारी न तो प्रशासन को दी गई, न पुलिस को दी गई। हाथरस के सिकंदरा राऊ के नेशनल हाईवे पर स्थित गांव फुलरई मुगलगढ़ी के सहारे खेतों में आयोजित नारायण साकार हरि उर्फ भोले बाबा के सत्संग में भगदड़ मच गई। स्वयं सेवकों ने लाठी डंडे से भीड़ को धकिया कर रोकने की कोशिश की। बाबा के काफिले की चरण धूल लेने की होड़ के बीच महिलाएं गिर पड़ी। इसी बीच स्वयंसेवकों ने उन्हें धकेला तो वहां भगदड़ मच गई। गिरे लोगों को पीछे से आ रहे लोग कुचलते चले गए। इस भगदड़ के दौरान काफी संख्या में लोग एनएच के सहारे की कीचड़ युक्त खेत में गिर गए। उनके ऊपर से भी भीड़ निकलती गई।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।